आप सभी को जय मसीख की दबाइबिल पूशन में आपका स्वागत है हमारा आज का वचन है उत्पति की पुस्तक बार्वा अध्याय यहुआ ने अबराम से कहा अपने देश और अपने कुटुम्बियों और अपने पिता के घर को छोड़ कर उस देश में चला जा जो मैं तुछे दिखाऊंगा और मैं तुछे एक बड़ी जाती बनाऊंगा और तुछे आशीश दूँगा और तेरा नाम महान करूँगा और भूमंडल के सारे कुल तेरे द्वारा आशीश पाएंगे यहुआ कि इस वचन के अनुसार अबराम चला और लूत भी उसके संग चला और जब अबराम हारान देश से निकला उस समय भाव 75 वर्ष का था इस प्रकार अबराम अपनी पतनी सारे और अपने भतीजे लूत को और जो धन उन्होंने खटा किया था और जो प्रानी उन्होंने हारान में प्राप्त किये थे सब को लेकर कनान देश में जाने को निकल चला और वे कनान देश में आ गए उस देश के बीच से जाते हुए अबराम शकेम में जहां मोरे का बांज रक्ष है पहुँचा उस समय उस देश में कनानी लोग रहते थे तब यहवा ने अबराम को दर्शन दे कर कहा यह देश मैं तेरे वंच को दूँगा और उसने वहां यहवा के लिए जिसने उसे दर्शन दिया था एक वेदी बनाई फिर वहां से आगे बढ़कर वह उस पहार पर आया जो बेतेल के पूर्व की और है और अपना तंबू उस थान में खड़ा किया जिसके पश्चिम की और तो बेतेल और पूर्व की और आई है वहां भी उसने यहवा के लिए एक वेदी बनाई और यहवा से प्रार्थना की और अबराम आगे बढ़कर दखिन देश की और चला गया उस देश में अकाल पड़ा इसलिए अबराम मिस्र देश को चला गया कि वहां परदेशी होकर रहे क्योंकि देश में भयान कर अकाल पड़ा था फिर ऐसा हुआ कि मिस्र के निकट पहुँच कर उसने अपनी पत्नी सारे से कहा सुन मुझे मालूम है कि तु एक सुनदर स्त्री है और जब मिस्री तुछे देखेंगे तब कहेंगे यह उसकी पत्नी है इसलिए वे मुझको तो मार डालेंगे पर तुज़को जीती रख लेंगे अतल यह कहना मैं उसकी बहिन हूँ जिससे तेरे कारण मेरा कल्यान हो और मेरा प्राण तेरे कारण बचे फिर ऐसा हुआ कि जब अबराम मिस्र में आया तब मिस्रियों ने उसकी पत्नी को देखा कि वह अती सुन्दर है और फिरॉन के हाकिमों ने उसको देखकर फिरॉन के सामने उसकी प्रशंसा की इसलिए वह स्त्री फिरॉन के घर में पहुचाई गई और फिरॉन ने उसके कारण अबराम की भलाई की और उसको भेड बकरी, गाय बैल, दास दासिया, गधे गधियां और उट मिले परन्तु यहोवा ने फिरॉन और उसके घराने पर अबराम की पत्नी सारे के कारण बड़ी बड़ी विपत्तियां डाली तब फिरॉन ने अबराम को बुलवा कर कहा तुने मेरे साथ यह क्या किया, तुने मुझे क्यों नहीं बताया कि वह तेरी पत्नी है, तुने क्यों कहा कि वह तेरी बहन है मैंने उसे अपनी ही पत्नी बनाने के लिए लिया, पर तु अब अपनी पत्नी को लेकर यहां से चला जा और फिरॉन ने अपने आदमियों को उसके विशे में आग्या दी और उन्होंने उसको और उसकी पत्नी को सब समपति सही जोसकी थी विदा कर दिया